के तहत मामला आगे बढ़ता है बढ़ता रहेगा हाई कोट ने ये भी कहा कि गवा के बयानों को खारिज नहीं कर सकते हैं साथी साथ हाई कोट की तरफ से ये भी कहा गया या जो हाई कोट अपना फैसला जो पढ़ रहा है उसमें ये कह रहा है कि केजरिवाल गवा को क्रॉस कर सकते हैं आरोपी मनी लॉंडरिंग गिरफतार है ये भी हाई कोड की तरफ से सामने आया है अब समझे अर्विंद केजरिवाल को लेकर इस वक्त देश की सियासत जहां एक तरफ गर्म है तमाम तरह की प्रतिक्रियाएं सामने आ रही है आरोप रतारोप का दौर जारी है क्य क्योंकि इस वक्त दिल्ली पर पूरे देश की निगाहें टिकी हुई है इस मामले पर चाहे वो खानूनी तौर पर हो या फिर राजनेतिक तौर पर दोनों पहलों जानेंगे आपसे देखिए इस समय कोट का जज्ज्मेंट क्योंकि रेगुलर आ रहा है कोट के कोट जो भी जज्ज्मेंट दे रहा है वो लगातार कोट लिखवा बोल रहा है कोट के सामने जस्सिस तुर्ण का अंता एक बहुत ही महत्पून बात जो न्यूज 18 इंडिया के दर्शकों को इस कोट के सामने नहीं था कोट के सामने जो मामला है वो एडी और अर्विंद केजरिवाल के बीच में है तो अर्विंद केजरिवाल और कें सरकार के बीच क्या विवाद चल रहा है किस सर्य के विवाद है ये कोट को तैय नहीं करना कोट के सामने केवल एडी और अर्विंद क प्रिंसिपल्स हैं, कानूनी जो बुन्यादी जानकारिया है, प्रिंसिपल्स हैं, उनके अधार पर लिखा जाता है, पॉलिटिकल एफिलियेशन के अधार पर जज्जमेंट्स नहीं होते, तो बहुत बड़ी बात कोर्ट ने ये बोली है, और निश्चित तोर पर कोर्ट की इन टिपनियों से, अर्विंद केजरिवाल, दिल्ली के मुख्यमंत्री, उनके लिए बहुत बड़ी मुश्किल खड़ी होने जा रही है, क्योंकि कोर्ट ने अपने आदेश में कई ऐसी चीजे पूरी तरीके से गिराई हैं, जो अर्विंद केजरिवाल के वकीलों के जरि और कोर्ट का किसी भी पॉलिटिकल मॉरैल्टी से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि अर्विंद केजरिवाल के वकील, अभिशेक मनु सिंग्वी ने राजनीतिक तोर पर इनी बहस को जब वो जिरह कर रहे थे, काफी आगे ले गए थे, और उन्होंने इस पूरे मामले को राजनीतिक तोर से प्रेरित बताते हुए ग्रफतारी पर भी ये कहा था, कि ये राजनीतिक के कारण ही ग्रफतारी की गई है, तो कोर्ट ने एक तरह से जो बचाव पक्ष की तमाम दलिले थी, उन्हें खारिच किया है, अभी हलंकि कोर्ट का अंतिम फैसला नहीं आया है, लेकिन जिस तरह से कोर्ट ये मामला दे रहा है, उससे साफ जाहिर हो रहा है, कि अरविंद केजरिवाल के लिए बहुत मुश्किल ये फैसला रहने वाला है, कोर्ट ने ये भी बोला है, कि जो फाइल्स एडी ने कोर्ट के सामने रखी है, उससे ये साफ होता है, कि केजरि के मामले में गुर्फतारी के नियम होते हैं, उन सभी नियमों का पालन किया गया था और मजिस्ट्रेट का जो ओर्डर था वो भी काफी बैलेंस ओर था और मजिस्ट्रेट के ओर्डर में भी काफी चीजे बकाईदा कारणों के साथ लिखी गई थी कोर्ट ने ये भी बोला है कि जो कोर्ट के सामने मैटीरियल है उसमें काफी सबूत अर्विंद केजरिवाल के खिलाफ दिखाई दे रहे हैं बतोर इंडिविज्वल और बतोर पार्टी सही ओजग तो हमारे से योगी विकरान त्यादव ने देखे पूरी डीटेल यहां पर आप तक पहुंचाई है कि अब तक कानूनी प्रक्रिया के तहट क्या कुछ सामने आ चुका है जो दलीले यहां पर दी गई हैं और उसको लेकर हाई कोल्ट की तरफ से क्या यहां पर सामने आ रहा है क्योंकि आज नजरे सिर्फ दली वालों की नहीं बलकि पूरे देश की टीकी हुई हैं बड़ी खबर इस वक्त केजरिवाल ब्रेकिंग के जरिया आप तक पहुंचा रहे हैं केजरिवाल गवा को क्रॉस कर सकते हैं गिरफतारी की टाइमिंग पर सवाल उठाना गलत हाई को चुनावी माहौल है ऐसे में जो सवाल बार बार उठाए जा रहे थे उसे लेकर हाई कोट ने कहा है कि गिरफतारी है हाई को सीदे सीदे यही संदेश दे रहा है कि खानूनी प्रक्रिया के तहत कोई भी मामला आगे बढ़ता है उसकी टाइमिंग को लेकर सवाल नहीं उठ चाहिए या जिस तरह से सवाल उठाए जा रहे हैं वो गलत है विकरांत हमारे साथ बने हुए है विकरांत टाइमिंग पर सवाल उठाना गलत गिरफतारी की कोट राजनीती का कोई अखाडा नहीं है यह भी यहाँ पर कहा हाई कोट ने समय की सबसे बड़ी खबर कोट ने काया कि अर्विंद केजरिवाल की मामले में ग्रफतारी पूरी तरीके से वैलिड है वो पूरी तरीके से कानून सम्मत है अर्विंद केजरिवाल की याचिका खारीज दिल्ली हाई कोट ने अर्विंद केजरिवाल की याचिका को अब रही है कोट ने अप्रूवर्स के बयान कोट के सामने रखे हैं कोट ने खुद अर्विंद के जिवाल के केंडिरेट का बयान सामने अर्वान सामने विरेट के दया लिवाल याशोर्सángुचवर्सर विरेट सकति बयान अर्वाश्स के जिवाल69 ने जिवाला सामने